So, hello everyone, this is Riddav Shasta, I'm your best final professor from GSVM Medical College, Kanban. So guys, NEET 2024 आ रहा है करीब. अब आपकी होरी दिल की धड़कने तेज, समझ नहीं आ रहा कि इस टाइम पढ़ना क्या चाहिए, करना क्या चाहिए. क्योंकि cut-off आपने जैसा देखा था कि NEET 2023 में भाई आसमान फाड़के दिकल दिया आसा cut-off. तो भाई सब को score तो अच्छा करना लिए. और सबसे बड़ा devil जो NEET की तियारी कर रहे होते हैं, 95% experience की life में होती ही physics. तो मैंने का क्यों नहीं physics के लिए आपको कुछ ऐसे chapters बता दूं, जहांसे अगर आप उन chapters को पक्का कर लिए, तो मैं guarantee दे रहा हूं, लिख के लेना चाहिए इस वीडियो पर नी 2024 के बाद आके भी comment करके देख लेना, 120 number जो मैं topics बताऊंगा, उन्हीं में से आएंगे, 120 number के questions उन्हीं topic में से आएंगे, देखो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग 100% की तरह focus करने के चक्कर में, 80% number ले आते हैं, अगर हम लोग सही बताएं, काभी जो भी पूरा गर आप paper का analysis करोगे, तो आप आओगे कुछ particular, जो पूरे syllabus का कुछ ऐसा 30-40% part है, जिससे पूरे paper का 80% paper बनता है, मतलब समझ रहे हो कि नहीं, कि आप 30-40% syllabus से 80% number ला सके हैं, और बाकी बच्चे हो 60-70% से आप सिर्फ 20% लाते हो number, और हम लोग फोकस क्या करते हैं, उन 60-70% part of syllabus में focus कर रहे होते हैं, यानि कि बस 20% number लोग पर focus कर रहे होते हैं, इधर 80% लोग अपना number खाली इक चाप्टर जो जो बताओंगा, उसको करके जाना, एक और disclaimer दे रहा हूँ, ये chapter बहुत अच्छे से करने हैं, ध्यान रखना है, ये chapter बहुत अच्छे से करने हैं, वाला हम इसमें से कैसा भी question आजाए आप कर लो, और जो chapter बच रहे हैं इनके लाबा, वो chapter भी आपको करन ये, तो 120 मैं इधर से number दे रहा हूँ, उधर से कर तुम खुद से 30 number, 40 number निकाल लिए, भाई physics जो तुम्हारे devil बनती थी, तुम्हारे 60 number, 80 number नहीं आते थे, अब तुम्हारे आसानी 640, 650 number आने लगी है, मेरा ये कहना बस मान लो, ठीक है, तो इससे पहले कि आगे बढ़े, देखो यार, 120 number तो आपके कहीं नहीं है, physics में, इस वीडियो का एंग तक देखोगे, 120 number आपने पके है, ठीक है, पट मैं अगर आपको बोलू, मैं आपको कुछ और number free में दे दूँगा, तो आप सब लोग लेना चाहूँ, तो चलो, मैं आपको एक ऐसी app की बारे बताता है, colorful diagrams है, demonics है, physics के लिए formula जो आपको चाहिए, सारे है, मतलब, आपको रटाने के लिए pictorial memory भी त्यार होगी, concepts भी clear होगे, सब कुछ एक जए, उसके बाद इनका दूसरा feature की बात करें, यह को होता क्या है, आप लोग नीट में जाते है, हम लोग जो paper देके आते हैं, लगत तो था, वोग ट्रिकी था, ठीक है, बट जब result था, तो पता चलता है, भाई, 700 की उपर लाने वाले, 100 की उपर लोगे, आखिर ऐसा क्यों हो रहा है, क्यों को paper साल लग रहा है, और आपको paper tough क्यों लग रहा है, क्योंकि आप लोग वो tricky question practice करके जाही नहीं रहे हो, आप एक simple fan-based चीज़ें पढ़के जा रहे हो, बस, तो महभूनी टैप ने किया कि है, in-depth question करके feature launch कर लिए, तीनों subject के लिए, physics, chemistry, biology के लिए, आपको क्या करना है, simply इसमें जाओगे, तो आपको tricky question main paper मिलने थे, वो आप पहले ही देख लोगे महभूनी टैप पे, तो जो आपको paper challenge क कर रहा था, वो challenge जब पहले accept करके, अपने आपको उस level पर prepare करके जाओगे, तो आपका need का paper बहुत awesome जाएगा, उसके बाद भाई, इनका जो तीसरा feature आए, जो अभी newly launched बहुत अमेजी थे, pyq marked ncrt, मतलब भाई, इनोंने पूरी ncrt आपको provide कर दी, उसमें जो highlight points से उसमें मैमोनी टैप, ncrt पढ़ दे तो भी मैमोनी टैप, और कितना easy सब कुछ कर भी आए भाई, तो भाई अगर ये आगर आप अभी तक नहीं करें हो, तो कब करोगे भाई, देखो भाई, link description में दी हुई है, ठीक वहाँ पे जाओ, मैमोनी टैप के बारे को और जा दो, subscription जल्दी से जाओ, किसका इतिजार कर रहा हूँ, जल्दी से जाओ, link description में दी हुई है, चलो, अब आते हैं अपने main topic, that is, क्या है वो आखिर topics, क्या है वो आखिर important chapters, जिसको हम लोग कर लेंगे, तो भाईरे number secure हुचेंगे 120 plus, पहली सी जानलो देखो भाई, 12th की physics ज्यादा 11th की physics कम पुची आती है, कम मतलब ऐसा नहीं कि 20% पुची है और 80% पुची है रहे है, अगर weightage देखो कि तो somewhat 40-60 का weightage है, ठीक है, बहुत बड़ा अंतर रही है, ठीक है, तो आपको 11th भी पढ़ना को 12th भी पढ़ना है, अब 12th वाला section क्या होता है, थोड़ा boring है, थोड़ obsolete चीज़े हैं, कई ऐसे चीज़ें जो आप imagine नहीं कर सकते हो, ठीक, आपको imagination उसमें काफी strong करनी पड़े कि तब जाके आपको समझ मैंगा, तो 12th वाले chapters थोड़े tricky है, थोड़े challenging है, और उसी से आप नो कतराते हैं, उसी से आप धरते हो, बट नीट क्या करता है, वही से question पूसता है, तो अब तो आपको सीख नहीं पड़ेगा, तो मैं जो जो chapter बोलना हूँ, लिखके ले लो ये chapter तुम कर की ही जाओगे, चाहे जो हो जाए, ठीक है, ये chapter तो छोड़के जाना ही नहीं है, बहुत time इनीट में, ये chapter तो दम पक के कर लेने हैं, ठीक है, start करते हैं, एक जैसे तीन chapter है, मैं उनका नाम ले लेता हूँ, देखो, magnetism, electrostats और gravitation, तीनों में pattern of sets चलते हैं, मतलब एक sets of formulas चलते हैं, यहाँ पर F is equals to G1 M2 square, तो F is equals to K2 1 Q2 square, उधर सेट भी ऐसा pattern चलता है, magnet में, तो अगर आप, मैंने previously एक वीडियो cover भी कहा दें, जैसे मैं मैंने comparison करके दिखाया था कि भाई, तीनों chapter के formula एक दव से मैं, कुछ बदल ली रहा है, K की जगे G रख दिया, Q की जगे M रख दिया, बाकि सम कुछ से में, तो अगर आप यह तीन chapters पढ़ों के जैसे अपने electrostats पढ़ दिया, तो magnet आपको पढ़ने में असानी होगी, electrostats magnet पढ़ से मैं आपको बता है, 4-5 question मिलेंगे, including capacitor वाला part, ठीक है, current electricity कर लेना, वहां से 3-4 question मिल जाएंगे, ठीक है, उसके बाद यह है, आपको मैंने बता जी के चलो magnet हो गया, current electricity हो गया, AC हो गया, aim wave हो गया, gravitation हो गया, ठीक है, यह सारे आपको part हो गया, उसके बाद आते हैं, अग बिला के 4 question मतला हम जोड़ दो भाई, अपने यहां भी number बढ़के ही आएंगे, हाँ, EMI भी कर लेता है, EMI, AC, EMI, ठीक है, यह चीज़ कर लोगे, यहां से भी 2-3 question आपको मिल जाएंगे, EMI, ठीक है, उसके बाद आता है, optics, real optics और wave optics, ठीक है, मेरे साब से formula based जाता है, practice अच से 2 question मिलेगा, यहां पर guarantee, और हाँ, एक ऐसा chapter जिसको आपनो बिल्कुल भी ध्यान ने जेते हो, सोचते हो, मेरे को तो आता ही आता है, और हर साल उसे 2-3 question आ रहा है, यह नया trend बना है, NTA नया trend बना है, units and division का, आप उठा के देख लो, को यह paper चाए, 20 का paper उठा के देख लो ठीक है, तो यह चीज़ ध्यान रकर, जो मैंने यह chapters बताए है, इसमें पूरी full grip बना ली नी है, अगर आपने इसमें ग्रिप बना लिया ना भई, तो एक दम आप मजे में आ जाओगे, यह chapters आपने कर लिए, उसके बाद बसता है क्या है अपना, वो mechanics वाला part, mechanics में आपका W WPE हो गया, NLM हो गया, वो हो गया, आपका क्या नाव है, kinematics हो गया, ठीक है, kinematics हो गया, NLM हो गया, WPE हो गया, यह समें बहुत ज़्यादा score है, मतलब पूरा अगर मैं आपको यह बताओ कि आपको पूरा यह वाला part अगर ले लो, ठीक है, mechanics का पूरा part ले लो, पूरी mechanics अर तर तीस कोशन की, बट मैं आपको 35 से 36 कोशन पहुचा चुका हूँ, जो 50 कोशन में आ रहे होते हैं, अब बच रहे हैं आपके 15 से 16 कोशन, जो बच रहे हैं आपके, वो अगर आप उनके chapters के आपको basic information होगी, formula based बहुत चीज़ों उन में से आती है, अगर आपको पता होगी रखना, मतलब अगर अभी आप एक दम सोच रहों कि कौन से दम ही आपका कुछ नहीं हो रहा है, तो आप पहली ये chapters पके करो, उसके बाद उन chapters में move करना हो, वो chapter भी करने हैं, पर ये chapter बहुत अच्छी से करने हैं, ठीक है, और अगर इतना कर डाला ना, तो आपकी life change गाला Trust me, मैं कह रहा हूँ, ये वीडियो तो फिर सदीर 2024 के पेपर के बाद आजाना, और तुम जोड लेना, जो जो मैंने topics बोली, उसमें से total कितने question का, उलब कितने number का paper आया है, physics में, ठीक है, तो जैसे physics, असान मतलब आपके लिए important topics बता दिये, अगर आपको ऐसे chemistry, biology, chemistry में भ organic physical की भी videos चाहिए, तो please comment करके मेरे को बता देना, मैं भी जानना चाहिए, क्योंकि मैं इधर भी chair counseling में बहुँ जादा busy हो गया था, तो मैं general videos cover करना बंद कर दिया था, और मेरे final year में चलना है, तो बहुँ जादा focus हो भी नहीं पारा है, मेरे YouTube पे, तो आपको अगर बबाई टेकर, wish you all the best, physics में आग लगा के आना है, चलना, बाई